हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। आ, कल मैंने एक वीडियो डाला था moneyisnothing पर, तो पता नहीं अगर ये वीडियो मैं कल अपलोड करूँगा तो इसका मतलब है कि परसों डाला था। उस वीडियो में काफ़ी लोगों ने उस वीडियो को देखा, समझ में आया लोगों को। मैंने उसमें बताया था कि धोखा आपका दिमाग ज़्यादा देता है या बाहर से धोखा मिलता है, मतलब ऑनलाइन गैम्बलिंग या कसीनो या ऑफलाइन गैम्बलिंग ज़्यादा धोखा देती है या धोखा आपका दिमाग देता है अंदर से, मतलब डर या लालच ज़्यादा धोखा देता है। तो उसमें एक कमेंट आया था, मुझे उस कमेंट में उस आदमी की बात बहुत अच्छी लगी। उसने कहा इस पर वीडियो बनाना। वो बात ये थी कि शुरू से, मतलब जब हम जब भी कोई गैम्बलर, जब भी कोई व्यक्ति, गैम्बलर तो बाद में बता, बनता है जब वो गैम्बलिंग करता है, जब भी कोई व्यक्ति जब कोई शुरू करता है सट्टेबाजी या जुआ शुरू करता है, तो उस केस में होता क्या है, शुरू में उसके दिमाग का उसके उसका उसके दिमाग के ऊपर नियंत्रण रहता है। आप कभी भी देखना, जब आप लोग ये वीडियो देख रहे हो तो मतलब आप लोग गैम्बलिंग कर ही रहे हो तभी इस वीडियो पर वो देख रहे हो, या आपने गैम्बलिंग में बहुत लॉस उठाया है। तो आपने एक चीज़ नोटिस करी होगी कि जब भी आपने शुरुआत के दिनों में आपका दिमाग के ऊपर नियंत्रण था कि मतलब कैसे रुकना है, कैसे जीतना है, कैसे खेलना है, पर धीरे धीरे जैसे जैसे आप पुराने होते गए तो आपका दिमाग के ऊपर से कंट्रोल हटता चला गया और आप एक पैसे गंवाने लग गए। मतलब आप, आप जीत कम रहे हो, हार ज़्यादा रहे हो। इसको चाहे क्वांटिटी में ले लो, चाहे आप इसको ड्यूरेशन में ले लो, मतलब आपकी, आप ज़्यादा रकम हार रहे हो, कम रकम जीत रहे हो, ज़्यादा बार हार रहे हो, कम बार जीत रहे हो। कुछ लोगों के साथ ये क्वांटिटी में होता है और कुछ लोगों के साथ ये अमाउंट में होता है, पर मतलब कंक्लूजन ये है कि दोनों ही सूरतों में आप हार रहे हो। और कभी भी ऐसा नहीं होता कि आप सीधा सीधा हार जाओ। अगर ऐसा होता तो लोग गैम्बलिंग छोड़ चुके होते। जब आप फैसला करते हो कि यार मैं लगातार हार रहा हूँ, अब मैं गैम्बलिंग बंद कर दूंगा, तभी आप थोड़ा सा जीत जाते हो। कभी भी दुनिया में कोई भी ग्राफ, और ये बात सिर्फ गैम्बलिंग की नहीं है, कभी भी दुनिया में कोई भी ग्राफ सीधा ऐसे नहीं देखा होगा आपने। ग्राफ बोलते हैं ना, जैसे शेयर मार्केट के ग्राफ होते हैं, हर चीज़ का ग्राफ होता है, तो कोई भी ग्राफ ऐसे सीधा नहीं जाता ऊपर, और कोई भी ग्राफ ऐसे नहीं आता है सीधा नीचे, वो ऐसे ऐसे करके नीचे आता है और ऐसे ऐसे करके ऊपर जाता है। ऊपर जाने का मतलब ये कि आप उस समय प्लस में हो, प्रॉफिट में हो, चाहे किसी भी बिजनेस की बात है या गैम्बलिंग की बात है। नीचे आते हैं, जब डिप आता है तो इसका मतलब आप हार रहे हो। क्योंकि जब भी आप डिसाइड करते हो यार मैं आप छोड़ दूंगा, तभी आपके साथ कोई ना कोई चीज़ ऐसी हो जाती है, आप जीत जाते हो या प्लस हो जाते हो और आप कहते हो नहीं यार अभी इसमें उम्मीद बची हुई है, और धीरे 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 आपकी जीत कम होती है, हार ज़्यादा होती है। आप कम बार जीतते हो, ज़्यादा बार हारते हो। सवाल ये उठता है कि हम इस बारे में बात क्यों कर रहे हैं, ऐसा होता क्यों है? उस व्यक्ति का जिन्होंने ये कमेंट किया था उनका भी यही कहना था कि ऐसा क्यों होता है। क्योंकि देखो एक बात देखो, हम कोई भी काम करते हैं, दुनिया में कोई भी काम करते हैं, चाहे नौकरी कर रहे हैं, चाहे बिजनेस कर रहे हैं, या कोई किताब पढ़ रहे हैं, स्कूल में जा रहे हैं, कुछ भी हम करते हैं तो हम जैसे जैसे पुराने होते हैं हम उसमें एक्सपर्ट होते हैं। मतलब आप बिजनेस कर रहे हो, नौ सीखिए हो, नए नए बिजनेसमैन बने हो, नया नया दुकान खोली है, नया नया बिजनेस कर रहे हो किसी भी तरह का, तो शुरुआत में आपसे बहुत सारी गलतियां होती हैं, धीरे धीरे तजुर्बा ऐड होता है और आप उसमें बेहतर बनते चले जाते हो। होता है नौकरी के अंदर भी आप नए होते हो तो आपको जूनियर कहा जाता है, आपको कम पैसे मिलते हैं, पर जैसे जैसे आप पुराने होते हो आपको तजुर्बा आता है, आपकी नौकरी बढ़िया चलने लगती है, आपको सीनियर कहा जाता है, आपको पैसे ज़्यादा मिलते हैं। मतलब कहने की बात है कि जिस भी चीज़ में हम जितने पुराने होते हैं हम उतने उसमें एक्सपर्ट होते हैं। और ये चीज़ गैम्बलिंग में क्यों नहीं होती? गैम्बलिंग में क्या होता है, नए होते हैं तो हम ज़्यादा सोच समझ के चलते हैं, हमारा ज़्यादा दिमाग एक्टिव होता है, हम ज़्यादा तरीके से मतलब अपने दिमाग पर नियंत्रण रखते हैं। और जैसे जैसे हम पुराने होते चले जाते हैं गैम्बलिंग में, हम सेम गलतियां रिपीट करने लग जाते हैं, रिपीट गलतियां करते रहते हैं और हम धीरे धीरे हमारा लॉस बढ़ता चला जाता है। जबकि बाकी दुनिया के किसी भी फील्ड में, किसी भी तरह के पेशे में, किसी भी चीज़ में, को चाहे कोई स्पोर्ट्स ही क्यों ना हो, आप पहले दिन क्रिकेट खेलने गए हो, बैटिंग कर रहे हो, आप आउट हो जाओगे, ज़्यादा रन नहीं बना पाओगे, पर जैसे ही आप बार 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 करोगे तो आप उसमें बेहतर हो जाते हो। चाहे बॉलिंग है, बैटिंग है, फुटबॉल है, कोई भी गेम है, स्पोर्ट्स है। एक कहावत है इंग्लिश में, प्रैक्टिस मेक मोर परफेक्ट, नहीं मोर प्रैक्टिस मेक परफेक्ट, मुझे ढंग से नहीं आ रहा, अगर आप में से किसी को कहावत आती हो तो मुझे करेक्ट कर देना। क्या होता है कि मोर प्रैक्टिस मेक परफेक्ट, मतलब कि आप जो भी चीज़ ज़्यादा प्रैक्टिस करते हो, ज़्यादा जब उसमें वक्त बिताते हो तो तजुर्बेकार होते हो और आप उसमें बेहतर हो जाते हो, नौकरी हो कुछ भी हो। पर गैम्बलिंग के मामले में ये उल्टा क्यों हो जाता है कि यहाँ हम जितने पुराने होते हैं, होना ये चाहिए कि नए अनाड़ी हैं तो हारना चाहिए, पुराने होते जा रहे हैं तो हमें बेहतर होना चाहिए, हमें तो जीतना ज़्यादा चाहिए, हारना कम चाहिए, ज़्यादा बार जीतना चाहिए, कम बार हारना चाहिए। पर इसमें उल्टा क्यों हो जाता है? इसमें इसका कारण है साइकोलॉजिकल कारण, मनोवैज्ञानिक कारण, मनोविज्ञान। मैं हमेशा से बोलता आ रहा हूँ, मैंने चार साल, साढ़े चार साल पहले जब सबसे पहली बार मैंने कसिनोज को लेके बात करना शुरू किया था, जब मैं गोवा में आया था, लॉकडाउन के बाद कसिनोज खुले थे, तो मैंने हमें एक प्लेलिस्ट बनाई थी अपने main channel travel and knowledge पर, साइकोलॉजी ऑफ casino. उस समय बहुत सारे लोग कसिनो के वीडियो बनाते थे, पर वो अपना चेहरा छुपाते थे और ट्रिक स्ट्रेटेजी की बात करते थे कि हम ऐसे जितवा देंगे, हमसे कोर्स ले लो, ऐसा कर लो, वैसा कर लो, कंपाउंडिंग कर लो तो जीत जाओगे, ऐसा कर लोगे तो जीत जाओगे। मैंने उसको उस समय मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई थी, आज भी वो है, 112 वीडियो है उसमें, 112 या 15 वीडियो ट्रैवल एंड नॉलेज पर है, जो मेरा मेन चैनल है। साइकोलॉजी ऑफ casino, कि साइकोलॉजी का मतलब होता है मनोविज्ञान, कि आप गैम्बलिंग के, कसिनो के मनोविज्ञान को समझो। बाकी दुनिया के हर क्षेत्र में हम पुराने होते जाते हैं तो हम बेहतर होते हैं, इस क्षेत्र में हम जितने पुराने होते हैं हम उतने हमारा घाटा बढ़ता रहता है। इसका जो कारण, जो साइकोलॉजिकल कारण है वो क्या है?
तीन चार कारण है, ज़रूरी नहीं कि सबके ऊपर सभी कारण लागू हो, किसी के ऊपर कोई एक कारण लागू होगा, किसी के पास दो लागू होंगे, किसी के सारे कारण लागू होंगे किसी के ऊपर। आप लोग बताना आपके ऊपर कौन सा कारण लागू है या सारे कारण लागू। एक है ओवर कॉन्फिडेंस कि अब तो मैं पुराना हो गया हूँ, मुझे पता है, मुझे आता है। ये जब जो आदमी बोल रहा होता है वो खुद लॉस में होता है, पर फिर भी वो ये बोल रहा होता है। ये मैंने कैसे पता लगाया, जब मैं इतने देशों के कसीनो में खेला, वहाँ पर मैंने देखा कि लोग आते हैं गुड लक के लिए आते हैं, या वो वो इतने श्योर शॉट होते हैं, वो मुझे आके बोलेंगे, या आप लोगों के साथ भी ऐसा होता होगा, ये नंबर लगाओ ये आएगा, और कई बार वो आता भी है क्योंकि वो खेल नहीं रहा ना, इसलिए उसका गैस बिल्कुल सही बैठेगा। अब सोचो कि, और मैंने तो ऐसे ऐसे एक्सपर्ट देखे हैं कि एक नंबर या दो नंबर प्रिडिक्ट करते हैं या एक नेबर प्रिडिक्ट करते हैं। एक नेबर प्रिडिक्ट करने का मतलब है कि पाँच नंबर, वो बोलते हैं बीस का नेबर आएगा और वो बीस का नेबर आ जाता है, या कोई बोलता है जीरो स्पेल आएगा, जीरो स्पेल आ जाता है। कोई एक पर्टिकुलर दो तीन नंबर बताता है उसमें बेट आ जाती है, कोई एक नंबर चुनता है वो भी आ जाती है। ऐसा क्यों होता है? और अगर ऐसा हो रहा है तो फिर वो बर्बाद क्यों है? क्योंकि एक ओवर कॉन्फिडेंस काम करता है कि हमें तो पता है क्या आएगा, और उस ओवर कॉन्फिडेंस के चक्कर में वो उस क्या आएगा वाली बेट पर ज़्यादा अमाउंट लगाते हैं, जबकि वो अगर ध्यान से सोचें तो कम बार उनके नंबर आते हैं, ज़्यादा बार वो जो प्रिडिक्ट करते हैं वो नंबर नहीं आते। और जनरली ऐसा होता है जब आप खुद ना प्ले कर रहे हो और कोई दूसरा प्ले कर रहा हो, तो जब आप उसको देखते हुए गेस करते हो ना कि ये नंबर लगा के चलना, तो वो नंबर आते हैं, वो आपकी ज़्यादा बेट आएगी कम जाएगी। पर सेम चीज़ जब आप अपने लिए खेलते हो तो आपकी कम बेट आती है, ज़्यादा बेट जाती है। ऐसा इसलिए होता है कि हम ओवर कॉन्फिडेंस होते हैं कि हम पुराने हो चुके हैं, हमने इतना जीता हुआ, हमारे पास ना रेफरेंस होते हैं। अच्छा, रेफरेंस आप बोलोगे संदर्भ, रेफरेंस अगर आप बोलोगे तो रेफरेंस तो दोनों तरह के होंगे। एक जुआरी के पास दोनों तरह के रेफरेंस होते हैं, हार का भी रेफरेंस होता है, जीत का भी रेफरेंस होता है। पर कमाल की बात यह है कि वो हार के रेफरेंस को नहीं ध्यान में रखता है, वो हमेशा जीत के रेफरेंस को रखता है। अरे एक बार मैंने बीस पर लगाई थी चिप, मैंने हज़ार रुपये रखे, बीस पे बीस ही आया। मैंने एक बार बोला कि ये जीरो नेबर मारेगा, वो जीरो नेबर आया। हमेशा वो विनिंग के रेफरेंस याद करता है। आप कभी भी किसी भी गैम्बलर से बात करना, मैंने तो बहुत सारे गैम्बलर्स के साथ बात की है, तो वो लोग कभी भी ये नहीं बोलते हैं, अब जब मतलब जब भी वो अपने रेफरेंस देते हैं तो वो ये बताते हैं, एक दिन मैं इतना जीता, एक दिन मैंने ये बेट लगाई, मेरे तो एक बेट पे इतना पैसा आ गया। कभी वो नहीं बताते कि मैं मैंने उससे पहले चार बेट लगाई थी, दस बेट लगाई थी, वो सब मेरी गई, या दस बेट मैंने लगाई उसमें से दो आई आठ गई, या चार आई छः छः गई, या आई ज़्यादा पर कम अमाउंट कम आ रहा है, जाने वाली में अमाउंट ज़्यादा आ रहा है। कई बार क्या होता है, बेट ज़्यादा आती है। ये जो ओवर ओवर कॉन्फिडेंट लोग हैं इनके साथ क्या होता है कि इनकी बेट तो ज़्यादा आती है पर उसमें मुनाफा कम होता है, और कम बेट जाती है पर उसमें अमाउंट ज़्यादा जाता है, क्योंकि ज़्यादा नंबर कवर करने को करने वालों के साथ ज़्यादातर ही होता है। जो रूलेट में ज़्यादा नंबर कवर करते हैं उनके साथ एक बहुत कॉमन समस्या है कि जब वो जीतते हैं, जब उनकी बेट आती है तो उनके पास अमाउंट प्रॉफिट कम होता है, पर जब उनकी बेट जाती है तो उनका बहुत ज़्यादा अमाउंट जाता है। ठीक है, एक तो ओवर कॉन्फिडेंस कारण हो गया। दूसरा कारण जो साइकोलॉजिकल है वो है हमारा लालच। लालच कि बेट आ रही है, आ गई है, आज के लिए इतना काफ़ी है, रुकना नहीं है, रुकना नहीं है। ये जो ओवर कॉन्फिडेंस हो गया, लालच हो गया कि भी आपको मालूम है, आप अब देखो कमाल की बात है कि आपके पास तजुर्बा है, इन जुआरियों के पास तजुर्बा होता है कि एक बार मैं दस हज़ार जीत गया था, पर मैंने सोचा कि बारह करता हूँ और मेरा सारा चले गया। एक बार मेरे चौदह हज़ार पाँच सौ हो गए थे, एक बार मेरे चौदह हज़ार पाँच सौ हो गए थे, मैंने सोचा पंद्रह करता हूँ पर मेरे सारा चला गया। इतने सारे इनके पास उदाहरण होने के बावजूद भी ये लोग फिर इन उदाहरणों से सीखने की बजाय क्यों नहीं सीखते हैं, सीखने की बजाय फिर वही गलती करते हैं। वो गलती का कारण है कि ये लालच। तो एक ओवर कॉन्फिडेंस हो गया, एक लालच हो गया, तीसरा है डर। डर, ये हम उन कारणों पर बात कर रहे हैं कि बाकी सारी दुनिया की फील्ड में जितना पुराने होते हैं हम उतने एक्सपर्ट होते हैं, गैम्बलिंग में जितने पुराने होते हैं हम उतनी गलतियां करते हैं, गलतियां दोहराते हैं और लॉस ज़्यादा होता है। ऐसा क्यों होता है? तो पहला कारण ओवर कॉन्फिडेंस, दूसरा कारण लालच, तीसरा कारण डर। आपको कोई डर किस बात का? बैठ जाने का? नहीं नहीं, सिर्फ बैठ जाने का नहीं, क्योंकि क्या होता है, अभी हम आगे ये भी बात करेंगे शुरुआत में क्यों जीतते हैं। तो अभी हम डर, डर एक कारण है। डर का कारण क्या है? डर का कारण ये है कि इसको ऐसे कर लेते हैं, मैं अभी जस्ट नहा के आया था, मेरे दिमाग में बात थी, मैंने कहा चलो वीडियो बनाते हैं। डर का कारण ये है कि जब ये शुरू में पैसा हार चुके होते हैं, मतलब शुरू में ये जीतते हैं, फिर धीरे धीरे पुराने होते जाते हैं या हारते चले जाते हैं, और जब इनका पैसा चले जाता है ज़्यादा तो ये लोग फिर पैसा ब्याज पर पकड़ते हैं, उधार पकड़ते हैं, लोन लेते हैं, ये जो चाइनीज़ लोन ऐप है, दोस्तों से, रिश्तेदारों से, घर से चुराते हैं, किसी इम्पोर्टेंट काम के पैसे हार जाते हैं। मैं ऐसे ऐसे लोगों से मेरी फ़ोन पर बात हुई है, उन्होंने मेरे को, मेरे से बात हुई है कि कंपनी के पैसे प्रोजेक्ट बड़ी पोस्ट पे है, कंपनी ने प्रोजेक्ट के लिए कुछ पैसा दिया है, वो गैम्बलिंग में हार गए। कोई किसी को घर के लिए पैसा मिला, वो हार गए। एक मेरे को गोवा में जब मैं शुरुआत में आता था शिफ्ट होने से पहले, तो मैं पंजिम में एक हॉस्टल में रुका था। वहाँ पर एक लड़का जो एक गोवा के सबसे बड़े क्रूज कसिनो का डीलर रह चुका है, और उसके बाद उसने नौकरी छोड़ दी, खुद गैम्बलिंग शुरू करी, उसमें पैसा काफ़ी हार गया। उसके भाई का किसी बीच पर होटल था, भाई ने साठ हज़ार रुपये दिए कि जाके बैंक में जमा कर दे, तो उसने सोचा कि मैं साठ हज़ार लेके जाता हूँ, इससे पैसा बनाता हूँ और साठ हज़ार जमा कर दूंगा। उसने मुझे बोला कि मैंने साठ हज़ार से एक लाख चौंतीस पैंतीस हज़ार या तक पहुंच गया, चवालीस हज़ार तक पहुंच गया। सोचा कि डेढ़ लाख करता हूँ, साठ हज़ार जमा करूंगा, नब्बे हज़ार जेब में डाल दूंगा। वो डेढ़ लाख भी पार हो गया। फिर ये हुआ कि एक लाख मैं अपने रखता हूँ, साठ हज़ार जमा करूंगा तो एक लाख साठ हज़ार हो जाए मेरे, और वहाँ से वो घटना शुरू हो गया। घटते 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 वो बीस हज़ार पर आ गया। बीस हज़ार पर आने के बाद उसने मुझे बताया कि वो फिर से बढ़ गया। वो फिर से बढ़ते बढ़ते वो वापस एक लाख से ऊपर निकल गया, पर वो रुका नहीं कि भी अरे मेरे को तो आता है खेलना, अब तो मैं एक साठ कर ही दूंगा। उसके बाद तीसरी बार उसको मौका नहीं मिला, धीरे धीरे करते करते वो बिल्कुल जीरो हो गया। लास्ट में एक हज़ार रुपये कह रहा है मैंने बस मेरे पास बचे थे, पता नहीं उसमें से बचे थे या कैसे, उसको लेकर के वो सुबह सुबह घर गया, चुपचाप कह रहा है एक चाबी होती थी मेरे पास घर की, वो चाबी से दरवाज़ा खोला, अपनी बाइक निकाली, एक दो जोड़ी कपड़े डाले बैग में और आकर के एक पंजिम में हॉस्टल में गुमनाम जिंदगी जीना मतलब रहने लग गया। उसका दूसरा तीसरा ही दिन था, क्योंकि वो उसके मैंने हॉस्टल के पैसे भरे थे, क्योंकि वो हॉस्टल का जो श्रीलंकन एक ऑनर था वो उसके ऊपर चिल्ला रहा था, तो मैंने बोला कि यंग लड़का ही था, मैंने कहा कोई नहीं मैं पैसे दे देता हूँ। जबकि उसने मेरी डेल्टिन रॉयल में सबसे महंगी वाली फ्री एंट्री भी करवाई, क्योंकि उसकी जान पहचान थी, उसने मैनेजर को फ़ोन किया, उसने कहा ठीक है भेज दो। वो पर्पल बैंड वाली एंट्री थी शायद, वो एंट्री भी उसने मेरी करवाई कि भाई अरे आपको अगर जाना है रॉयल में तो मैं एंट्री कर, मैं कहनी यार महंगी एंट्री है, शुरुआत की बात है। तो उसने कहा मेरे मैं फ़ोन कर दूंगा तो आपकी एंट्री, मतलब हम गेट पे पहुंचे, वहाँ पे मैंने अपना नाम बताया, मेरे साथ मेरा दोस्त भी था, और हमारी पर्पल बैंड वाली फ्री एंट्री हुई। तो हम बात करते डर की, ये तो मैंने चलो किस्सा बीच में आ गया तो मैंने बता दिया। अब वो क्यों नहीं जा रहा था, अब वो वो उम्मीद क्या कर रहा था मालूम है, कि कहीं से मुझे कुछ पैसे मिल जाए ताकि मैं फिर से गैम्बलिंग करके कम से कम साठ हजार तो कर लूँ और मैं घर दे दूँ, क्योंकि वो उसके घर वालों को मालूम था कि उसको गैम्बलिंग की बहुत बुरी लत लग चुकी है। तो ये जो हम डर की बात कर रहे हैं ना, जब पैसा इतना लोगों का देना होता है, घर में पैसा देना होता है, सब जगह मालूम होता है कि ये जुआरी बन चुके हैं, तो इस बात का एक डर होता है, एक डर होता है कि पैसा नहीं आया तो मैं ब्याज वाले को कैसे पैसा लौटाऊंगा, वो तो बदतमीजी करेगा, लोन वाला जो है घर के चक्कर काटेगा, ईएमआई बाउंस हो जाएगी, किस मुंह से मैं उस जिससे उधार लिया उसको मैं बोलूँगा। कई बार ऐसा होता है कि किसी काम के पैसे यूज़ किए हुए वो काम रुक जाएगा, वो काम कैसे मैं पूरे करूँगा। एक आदमी का मेरे पास फ़ोन आया कि उसकी बहन की शादी थी, उसने अपनी बहन की शादी के पैसे खर्च किए कि मैं थोड़े बढ़ा लेता हूँ, शादी भी ढंग से हो जाएगी, मेरे पास भी खर्चा पानी का, वो पैसे चले गए उसकी बहन की शादी के पैसे। कॉलेज की फीस आती है बच्चों के घर से तो वो हार जाते हैं, उसके बाद वो सोचते कहीं से पैसा आए तो फीस नहीं भरेंगे, कहीं से पैसा आए तो फिर कसीनो जाएंगे और वहाँ से गैम्बलिंग करेंगे ऑनलाइन या ऑफलाइन, और वहाँ से पैसा लाएंगे और फिर वो करेंगे। तो जब ये इस जब ये गैम्बलिंग कर रहे होते हैं कि पैसा लौटाना है, तो वहाँ पर डर काम कर रहा होता है कि अगर जीते नहीं तो जो लौटा भी नहीं पाएंगे और जो है वो भी चले जाएगा, और 99% ये पैसा चले जाता है। तो एक और कारण है पुराने होने के बाद हारने का, क्योंकि कर्जा चढ़ा होता है, गलत सोर्स से पैसा लिया होता है, इसलिए वो पैसा डर की वजह से वो परफॉर्मेंस नहीं रहती है, वो सीखा हुआ सब भूल जाता है, बस डर हावी रहता है और वो पैसा चले जाता है। एक और कारण है जो थोड़ा सा साइकोलॉजिकल कारण है, ये सारा ही साइकोलॉजिकल है खैर, दबाव। किस बात का दबाव?
कि दुनिया को दिखाना है, घर वालों ने खूब ताने मारे, खूब जलील करा, आज जीत करके घर वालों को जवाब देना है, दिखाना है कि मुझमें भी दम है, मैं भी करके दिखाऊंगा, दुनिया को साबित करूंगा, एक दिन मैं भी बड़ा आदमी बनूंगा। इस तरह का दबाव, बदला लेने का दबाव, जो लोगों ने जलील किया है, मजाक उड़ाया है, ताने मारे हैं, उसका दबाव, तो दबाव भी काम करता है आपके हार के बाद। तो ये वो सारे कारण हैं कि दुनिया में हम कोई भी काम करें, कोई भी खेल में जाएं, जितने पुराने होते जाते हैं उतने एक्सपर्ट होते चले जाते हैं, उसमें उतना बेहतर परफॉर्म करते हैं। पर गैम्बलिंग के अंदर हम जितने पुराने होते चले जाते हैं, हम उतना हारते चले जाते हैं, उतनी ही गलतियां रिपीट करते चले जाते हैं। एक और इम्पॉर्टेंट कारण है जो भी यहाँ पर तक पंद्रह मिनट तक पहुंचा है, ये उन लोगों के लिए फ़ायदेमंद सबसे है। एक और कारण है जो सबसे बड़ा कारण है, गलतियाँ कैसे दोहराई जाती हैं, क्योंकि जब भी हम कोई, क्योंकि ये लोग जो गैम्बलर हैं वो लगातार प्ले करते हैं, लगातार प्ले करते हैं, ब्रेक नहीं लेते हैं, जिसकी वजह से दिमाग पैटर्न बना देता है। हमारे दिमाग के अंदर छियासी अरब न्यूरॉन्स है, जितने आकाश में, आकाशगंगा में तारे हैं जितने आकाश में, उतने न्यूरॉन्स हैं हमारे दिमाग में। वो न्यूरॉ-, न्यूरॉन्स एक आपस में एक हज़ार अरब कनेक्शन बनाते हैं। मतलब हम कोई आवाज़ सुनते हैं तो हमें कैसे मालूम पड़ता है कि वो आवाज़ संगीत है या शोर है, कोई बदतमीजी वाला शोर है, किसी ने गाली दी है या किसी ने कोई तारीफ़ की है। ये हम एक आवाज़ सुनते हैं, उस पर रिएक्ट करते हैं, तो वो दिमाग के वो न्यूरॉन्स डिसाइड करते हैं कि ये आवाज़ तारीफ़ में आई है, ये गाली है, इसको कैसे लेना है। तो वो न्यूरॉन्स के पैटर्न बने होते हैं। ऐसे ही गैम्बलिंग जब हम लगातार करते हैं तो उसमें हमारा दिमाग एक पैटर्न बना लेता है। हमें मालूम होता है कि ये हम गलत कर रहे हैं, पर हम फिर भी वही नंबर दबाते हैं। मैंने ऐसे एक आदमी को चांसेस कसिनो में टेबल पे रोते हुए देखा था, खूब शराब पी रखी थी और रो रहा था। वो कह रहा है नंबर मेरे दिमाग में है, मुझे मालूम है कि कौन सा नंबर आएगा, मैं उन नंबरों पर पैसा लगाना चाहता हूँ। आखिरी में वही नंबर छूट जाता है मेरे से, नो मोर बेट हो जाती है, या उस नंबर पर मेरे कम पैसे लगते हैं, उसके अगल बगल या बाकी नंबरों पर मेरे ज़्यादा पैसे लगते हैं। ये तब होता है जब हम लगातार लंबे वक्त तक गैम्बलिंग करते हैं, लगातार कई दिनों तक या एक ही दिन में कई घंटों तक। हमारे दिमाग की जो क्षमता है वो आधे पौने घंटे से ज़्यादा के कंसंट्रेशन की नहीं होती है। इसीलिए आपने देखा होगा कि जो स्कूल में, कॉलेज में जो लेक्चर होते हैं, स्कूल में वो जो पीरियड चलते हैं, हिंदी का, इंग्लिश का जो पीरियड होते हैं, ये सब आधे घंटे से ज़्यादा के नहीं होते हैं। कॉलेज के अंदर पौने घंटे, एक घंटे से ज़्यादा का कोई लेक्चर नहीं होता, क्योंकि इसके बाद हमारे दिमाग की कॉन्सेंट्रेशन पावर ख़त्म हो जाती है और हम, हमारा ध्यान भटकने लग जाता है। ये, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। इसलिए पहले देखो पिक्चर तीन घंटे की बनती थी, अब धीरे धीरे लोग इतना शोर आ रहा है, इतनी इन्फॉर्मेशन आ रही है कि उनकी कंसंट्रेशन पावर वीक हो रही है। आपको दुनिया की सबसे अच्छी पिक्चर भी दिखा दे, अगर वो तीन चार घंटे की आप बोर हो जाओगे। तो क्या होने लगा फिर उसकी वो पिक्चर धीरे धीरे ढाई घंटे की होने लगी, फिर दो घंटे की हुई, डेढ़ घंटे की हुई, फिर पचास मिनट, पचपन मिनट, एक सौ दस मिनट, एक सौ दस मिनट, इस तरीके से पिक्चरें होने लगी। मतलब नब्बे मिनट, ड्यूरेशन कम हो गया। अब और कॉन्सेंट्रेशन कम हो गई लोगों की, तो रील, शॉर्ट वीडियो, या अब तो आप देखो तो वेब सीरीज, वेब सीरीज में क्या है, आधे आधे घंटे के दस पार्ट बना दिए, तीस तीस मिनट के दस पार्ट बना दिए, या पचास पचास मिनट के दस पार्ट बना दिए।
अब 500 मिनट का एक वीडियो बनाएंगे तो नहीं देखेगा कोई, पर वो बना दिया सीरीज वन, एपिसोड वन, टू, थ्री, अभी जितना देखा देखा, बाकी का बाद में देख लेंगे, है ना। तो ये तरीका है। तो पर गैम्बलिंग में लोग ये चीज़ नहीं समझते, इसलिए मैं बोलता हूँ कि आधे घंटे के अंदर नतीजे आपके हिसाब से आ गए तो ठीक है, वरना निकल लो। आधे पौने घंटे से ज़्यादा लगातार गैम्बलिंग मत करो, ब्रेक लेके करो, लगातार कई दिन तक मत करो। ये सब वो कारण है कि हम गैम्बलिंग में जितने पुराने होते चले जाते हैं, हम उतना अनाड़ी होते चले जाते हैं, उतनी गलतियां रिपीट करते चले जाते हैं। अब आती है बात कि फिर नया आदमी कैसे जीतता है। जब कोई नया नया आता है, नए आदमी के ऊपर कर्जा नहीं होता है, मतलब गैम्बलिंग की वजह से कर्जा नहीं होता है, वो बड़ा खुश होता है, पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ होता है, और उसको ये यकीन होता है कि जो दूसरे गैम्बलरों ने गलती करी है मैं नहीं करूँगा, ये यकीन होता है। पैसे का दबाव नहीं होता है कि पैसा किसी को लौटाना है, छोटे अमाउंट से प्ले करता है ट्राई करने के नाम पर। तो ये जो इतनी सारी जब चीज़ें पॉजिटिव होती है उसके साथ, और तो वो मैक्सिमम वो लोग प्लस होते हैं। और अगर हार भी जाएं तो वो कहते हैं हम तो आए थे मजे के लिए, मजे ले लिए, कोई बात नहीं, जाने दो। तो वो हार को हवा नहीं बनाते, जीत को हवा बनाते। इसलिए नए लोग जब जीतते हैं उनके कारण क्या होता है, उनके पास साथ बहुत सारे पॉजिटिव पॉइंट होते हैं, इंजॉयमेंट, एक्सपेरिमेंट, ट्राई करने के नाम पर, पैसा अपना होता है, छोटा अमाउंट होता है, पैटर्न नहीं बने होते। सबसे इंपॉर्टेंट बात, पैटर्न नहीं बने होते, किससे कहानियां नहीं सुनी होती हैं। जब हम पुराने हो जाते हैं तो हम किससे सुन लेते हैं, अरे उसने एक दिन एक लाख से सत्तर लाख बनाया, उसने ये बनाया, उसने वो बनाया। तो वो कहानियाँ हमारे को हटने से रोकती हैं, गिव अप करने से रोकती हैं, पकड़ के रखती हैं। आपका मन कह रहा है, आप लोग रोटी खाते हो, आप में अकल है, आपको मैं कोई नई चीज़ नहीं बता रहा हूँ, ये सब आपको पता है। तो होता ये कि आपका दिमाग आपको बोलता है कि आप गलत कर रहे हो, आपको रुकना चाहिए, तभी आपके दिमाग में कहानी आ जाती है, अरे उसने भी तो दस हज़ार से एक दिन डेढ़ लाख बनाया था, वो बनाया था। नए आदमी के पास ये सब कहानी नहीं होती है, किससे नहीं होती, इसलिए नया आदमी जीतता ज़्यादा है और उसके बाद वो जब जैसे जैसे पुराना होता है वो हारता चला जाता है। जाकि जबकि दुनिया के सभी फील्ड में पुराने होने के बाद हम एक्सपर्ट बनते हैं, पर गैम्बलिंग में पुराने होने के बाद एक्सपर्ट नहीं बनते हैं, उल्टा बर्बाद हो जाते हैं। तो दोस्तों गैम्बलिंग का एंड रिजल्ट जीरो ही है, इसमें बर्बादी के अलावा कुछ भी नहीं है। जुआ छोड़ दोगे तो बहुत अच्छी बात है, इसमें कुछ भी नहीं रखा है, इसमें आखिरी में आपके भांडे बर्तन बिक जाएंगे, रसोई का आखिरी चम्मच तक नहीं छोड़ोगे, बदनामी मिलेगी वो अलग, बाकी आपकी मर्जी है। Okay, good bye, thank you. अगर आपने 20 मिनट तक ये वीडियो देखा है तो कमेंट कर देना, कमेंट करना बोझ लगे तो टाइम लिख देना, ताकि मुझे अच्छा लगे कि मैं जो इस बातें कर रहा हूँ इससे आप लोगों के ऊपर कोई असर हो रहा है या लोग सुन रहे हैं, देख रहे हैं, तो मैं आगे इस तरह की और बातें करूँगा। क्योंकि देखो जुआ छूटेगा तो मनोविज्ञान से ही, साइकोलॉजिकल तरीके से छूटेगा। पता तो आपको भी बर्बादी है, शास्त्रों में भी लिखा है, आपके घर वाले भी बोलते हैं, फिर क्यों नहीं छोड़ पाते? क्योंकि मनोविज्ञान है इसमें, साइकोलॉजिकल आपको जकड़ रखा है कसीनो ने अंदर से, जुए ने। बाकी आपकी मर्जी। Okay, good bye, thank you.